Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं राजस्थान के हिंदी रूपों का। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। हंड्रेड तक हम कर चुके हैं और वन हंड्रेड वन है आपके सामने लावणी। लावणी का मतलब किसानों द्वारा फसल को काटना। तो छोरा लावणी करिया, लावणी करे तो छोरा तू लावणी करके आयो छे के है, मतलब तू लावणी करके आएगा। किसानों द्वारा जब फसल को काट के आ, आया जाता है तो काटना, फसल को काटना क्या कहलाता है? लावणी कहलाता है। उसी तरह ताड़ी या नाड़ी यानी तलाई। राजस्थान में जब आप अब जल संरक्षण के बारे में पढ़ेंगे तो आपको नाड़ी पढ़ने को मिलेगा, है ना। तो वो जो नाड़ी है वो क्या है? तलाई। तलाई छोटा तालाब एक तरीके से, है ना। तो ताड़ी या नाड़ी तलाई, तलाई में, है ना। उसी तरह थली, थली यानी घर के दरवाजे का स्थान, जिसको हम आ, कहते हैं दहलीज हिंदी में। शुद्ध हिंदी में क्या कहा जाता है? दहलीज कहा जाता है। उस तरह राजस्थानी में क्या कहते हैं? थली। थगलिए माए, थली माए डांगी सा बैठा से है। डांगी सा मतलब का अर्थ क्या होता है? डांगी सा मतलब डांगी यानी कुत्ता और सा यानी जी, यानी कुत्ते जी बैठे हैं। बताओ कितनी मतलब सम्माननीय भाषा है ये। थली, थली माए डांगी सा बैठे हैं, मतलब बैठे हैं। तो थली मतलब घर के दरवाजे का स्थान। उसी तरह नातड़ों, नातड़ों का मतलब होता है पानी या दूध को छानने वाला वस्त्र। यानी जब हम पान, दूध को छानते हैं या पानी को छानने के लिए जब हम किसी कपड़े का इस्तेमाल करते हैं तो उसको नातड़ों कहा जाता है। उसी तरह ओबरी, ओबरी क्या होता है? अनाज रखने का मिट्टी का उपकरण या कोटला, ठीक है, या अनाज, अनाज रखने का मिट्टी का उपकरण या कोटला को ओबेरी कहा जाता है। इसी तरह नांगला, नांगला क्या होता है? नेड़ी और झेलने में डालने की रस्सी, नेड़ी और झेलने में डालने की रस्सी। उसी तरह निर्णी, निर्णी क्या है? मोठ और मूंग का चारा। निर्णी किसे कहते हैं? मोठ और मूंग का चारे को कहता है। उसी तरह उर्डो, उरियो, उसरड़ो, छापरियो, ये सब क्या है? ये ऊसर भूमि यानी बंजर भूमि है। उर्डो, उरियो, उसरड़ो, छापरियो है, ये सब क्या है? ऊसर भूमि है। अड़ाव, अड़ाव यानी उर्वरकता बढ़ाने वाली छोड़ी भूमि। जब हम आ, किसी भूमि को उसकी उपज बढ़ाने के लिए जब हम एक ही फसल करते हैं या ज़्यादातर उसमें न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है तो उस स्थिति में उस भूमि को खाली छोड़ दिया जाता है। तो राजस्थान में उस खाली छोड़ी हुई भूमि को क्या कहा जाता है? अड़ाव कहा जाता है, जो उसकी उपज बढ़ाने या उर्वरकता बढ़ाने में मददगार होती है। उसी तरह पाणत, पाणत यानी सिंचाई, सिंचाई की जाती है तो उसको क्या कहा जाता है? पाणत करना। पाणा, पानी, पानी और पिस, ये सब किससे संबंधित? पानी से संबंधित। तो पाणत मतलब सिंचाई होती है। इसी तरीके से सड़ो, हड़ो या बाढ़, पशुओं को खेत में घुसने से बचाने के लिए जो मेड़ लगाई जाती है, मेड़ का मतलब दीवार, छोटी सी दीवार। जैसे दीवार हम कैसे खड़ी कर देते हैं, मान लो झाड़ियां लगा दी या तारकशी कर दी, तो वो क्या है? बाड़ लगाना, हड़ो लगाना या सड़ो लगाना, है ना। इसी तरह क्या होता है? हटेड़ी। हटेड़ी क्या होता है? मिर्च मसाले रखने का यंत्र। मिर्च मसाले रखने के यंत्र को क्या कहा जाता है? हटेड़ी कहा जाता है। उसी तरह चौबारा, ऊपर का जो कमरा होता है उसको क्या कहते हैं? चौबारा कहा जाता है। पथरना, पथरना यानी छोटा बेड, ठीक है, पथरना यानी क्या होता है? छोटा बेड। उसी तरह कब्जो, कब्जो यानी ब्लाउज, ठीक है, कब्जो यानी क्या होता है? ब्लाउज होता है। उसी तरह मटकी, मटकी का मतलब मिट्टी का छोटा घड़ा। याद रखिए यहाँ पर मटकी का मतलब मिट्टी का छोटा घड़ा होता है। और चौमासा बारिश का मौसम, चौमासा यानी बारिश का मौसम, है ना। चौमासा माए भीगियो मत छोरा, ना तो ठंड लग जावेली, है मतलब बारिश का मौसम आ, हो जाता है तो भीगना मत, नहीं तो ठंड लग जाएगी, है ना। पालर पानी यानी पीने का बारिश का पानी, पालर पानी यानी पीने का बारिश का पानी। उसी तरह वाकल पानी, पीने का नल का पानी। ये जितने भी शब्द हैं ये आपकी जो बुक्स हैं हिंदी की उसमें से लिए गए हैं। तो ये शब्द, इन्हीं शब्दों में से ज़्यादातर क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर राजस्थानी शब्द आते हैं तो बहुत ज़्यादा 99% संभावना है कि इन शब्दों से बाहर ना जाएं, तो इनको अच्छे से याद रखिएगा। दिशा जाना, दिशा जानी पैखाना जाना। सुबह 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 माए छोरा कठी जा रहे से, हैं, कहाँ जा रहा है तू? तो उसका मतलब दिशा जाना। मैं दिशा जा रहा हाँ, मतलब मैं पैखाने जा रहे हैं, है ना, फ्रेश होने जा रहे हैं, ओके। ठिकाना, ठिकाना यानी पता। तो थारा ठिकाना कठे से, थारा ठिकाना मतलब तुम्हारा पता क्या है, तो उसका मतलब ठिकाना। इसी तरह कांजर, कांजर यानी बंजारा। बंजारा आपने देखे हैं? बंजारा सड़कों के साइड में बहुत सारे तंबू लगा के रहते हैं नॉर्मली, है ना। तो ये जो बंजारा है उनको यहाँ पर राजस्थानी में क्या कहा जाता है? कांजर कहा जाता है। उसी तरह झरोखो है, झरोखो यानी क्या होता है? खिड़की, खिड़की झरोखो। झरोखे में काई देखे छोरा, है, झरोको माई काई दिखे छोरा। तो मतलब ये काई वर्ड जो है ये आपका मेवाती क्षेत्र का राजस्थानी शब्द है। तो ये झरोको यानी खिड़की। बाजौट, बाजौट यानी लकड़ी की बड़ी चौकी। जब हमारे यहाँ पावने आते हैं यानी मेहमान आते हैं तो क्या बाजौट लगाई जाती है, है ना। तो उसको क्या कहा जाता है, लकड़ी की एक बड़ी चौकी बिछाई जाती है, उसमें खाना खिलाने के लिए चौकी लगाई जाती है, तो फिर उसमें उनको जिमाया जाता है यानी खिलाया जाता है, जिमाना यानी खिलाना। तो बाजौट लगाई जाती है। बाजौट मतलब लकड़ी की एक बड़ी चौकी लगाई जाती है जिसमें चारों तरफ लोग बैठकर खाना खाते हैं, तो उसको बाजौट कहा जाता है। मांडियो, मांडियो यानी लिखना। लिखना जब हम कोई फंक्शन होता है तो हम चौक में कुछ बनाते हैं ना, नई नई आकृतियां बनाते हैं, फूल से बनाते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, मांडना बना दिया, मांडना करना, है ना। तो मांडना तो वो लिखना होता है, है ना। उसी तरह खूंटी, खूंटी क्या है, वस्त्रु, वस्तु या वस्त्र लटकाने का स्थान, जिसको हम नॉर्मली दीवारों पे लगा देते हैं वस्त्र टाकने के लिए। उसी तरह खूंटी, खूंटी यानी वस्त्र और वस्तु लटकाने का स्थान। जापो, बच्चे का जो पैदा होना है, प्रेगनेंसी का जो वक्त होता है, वो क्या कहलाता है, जापो कहलाता है। उसी तरह खाट या माचो, ठीक है, माचो खाट यानी बड़ी चारपाई, ठीक है। इसी तरह खटूलो, खटूलो यानी छोटी चारपाई, माचो यानी बड़ी चारपाई और खटूलो यानी छोटी चारपाई। गदड़ो, गदड़ो यानी सियार, रे छोरा गदड़ो आ गयो से, मतलब सियार आ गया। चूर्ण आटा, ठीक है, चूर्ण यानी आटा। तागड़ी स्त्रियों का कमर पर पहनने का आभूषण, ये तो आपको पढ़ना होगा जब आभूषणों के बारे में पढ़ेंगे तो तब भी आपको पढ़ना। तागड़ी स्त्रियों के कमर पर पहनने का आभूषण। उसी तरह राखुड़ो, राखुड़ो यानी बर्तन साफ करने का स्थान। राखुड़ो एक्चुअल में राखुड़ो क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि पहले क्या होता था, पहले साबुन और विम साबुन तो हुआ नहीं करते थे। पहले क्या होते थे, पहले राख से बर्तन साफ किए जाते थे। तो राख से बर्तन साफ करने के लिए जिस टाइप की चीजें यूज की जाती थी, तो उसको बर्तन साफ करने की जगह राख क्या होती है, राख से साफ करते थे, तो इसलिए राखुड़ों बोलते हैं उसको। बर्तन साफ करने के स्थान को क्या बोलते हैं, राखुड़ों। उसी तरह टोठड्डो यानी ऊंट का बच्चा, टोठड्डो यानी ऊंट का बच्चा। और किलकिटारी यानी गिलहरी, किट, किलकिटारी यानी गिलहरी। इसी तरह पीड़ो, बैठने की रस्सी की चौकी। पीड़ो, पीड़ो जब कोई मेहमान आ जाता है तो हम बोलते हैं रे छोरा पीड़ा लाजो, मतलब बैठने की चौकी जो आती है रस्सी की, उसको लेके आना, तो पीड़ो लेके आना, है ना। इसी तरह बिजू का अड़वो या बिदकना, बिदकना मतलब जिसे बिदक जाते हैं, जिसे चौंक जाते हैं। कौन किससे चौंकते हैं, बिजू का, बिजू का अड़वो, ये सब क्या है, फसल। जब आप खेतों में एक आकृति सी बना देते हैं जिसे पशु पक्षी दूर रहते हैं, है ना, पुतला बना देते हैं ना, तो उसको पशु पक्षी सुरक्षित महसूस, मतलब सुरक्षित हो रहता है खेत, हमारी फसल सुरक्षित रहती है। उस पुतले को देख के पशु पक्षी डरते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, बिजू का अड़वो या बिदकना। उसी तरह बांझण, बाणन, बांझण यानी अनुपजाऊ भूमि, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बगत, बगत यानी झगड़ा, है ना।
बिन बात भगत करी आयो छोरा, है मतलब बिना वजह झगड़ा करी आया। मुजब यानी समुचित, मुजब यानी समुचित। हर की नो हर किसी को, हर की नो यानी हर किसी को। घोटो, हमारे यहाँ पे राजस्थान में क्या बोलते हैं घोड़े को? घोटा, है घोटो। मोटो, मोटो या जवान तो घणो मोटो से, मतलब मोटा मतलब ताकतवर, शक्तिशाली। मोटो यानी क्या होता है? शक्तिशाली, ठीक है। ये हिंदी का मोटो होता मतलब मोटिव, और हिंदी वाला मोटा होता, इंग्लिश वाला मोटो होता तो क्या होता? मोटिव हो जाता, एक उद्देश्य हो जाता है। और जब हिंदी का मोटो होता तो मोटा हो जाता है। लेकिन राजस्थानी में मोटो का अर्थ क्या होता है? शक्तिशाली। और गुजराती में मोटा भाई यानी बड़ा भाई। तो देख लीजिए एक ही शब्द के बहुत सारे अर्थ हो सकते हैं। मोबी, मोबी यानी मुझे। उणियारो, उणियारो यानी क्षेत्र, ठीक है। जामण, जामण यानी माता, ठीक है। और याद रखिए जामण यानी माता और जावण यानी जिससे दही जमता है उसको जावण कहते हैं। और जामण यानी जो जिमाती है यानी जो खिलाती है, वो कौन होती है? वो माता होती है, इसलिए जामण, जामण यानी माता। सारेठा, सारेठा यानी सीमा, ठीक है। सारेठा यानी क्या होता है? सीमा। बधावा, बधावा एक्चुअल में जब हम आ, कोई फंक्शन होता है तो बधाइयाँ गाते हैं, हिंदी में बोलते हैं बधाई गाना। उसी तरह जो राजस्थानी में बधावा गाने के लिए क्या बोलते हैं? बधावा गाना, यानी किसी भलाई अच्छे काम होते हैं तो उसको बधाई के तौर पे जो गीत गाए जाते हैं, जो अच्छे लोक देवी देवताओं के जो मुख्य तौर पे गीत गाए जाते हैं या फिर किसी के सम्मान में वेलकम करने के लिए कोई गीत गाए जाते हैं, वो बधावा कहलाते हैं गीत। घमकावे यानी चमकना, है क्या घमकना वे, घमकावे का मतलब क्या होता है? चमकना होता है। पंपोले, सहला, पंपोले यानी सहलाना। नारा, नारा यानी बैल, नारा यानी क्या होता है? बैल। ताता, ताता मतलब गरम, है ना, या श्रेष्ठ। ताता यानी गर्म। सामान्य तौर पे राजस्थानी में जो ताता शब्द है वो गर्म के लिए ज़्यादातर यूज किया जाता है, श्रेष्ठ के लिए भी किया जाता है लेकिन गर्म के लिए ज़्यादातर यूज किया जाता है। या तातो छे छोरा मतलब ये गर्म है। अणुता, अणुता यानी अधिक। उसी तरह तात यानी पिता। तात शब्द जो है वो संस्कृत से राजस्थानी में आया है, यानी तात यानी पिता होता है, है ना। लुंठो, लुंठो यानी बड़ा, लुंठो यानी बड़ा। और कुंटो यानी कुटुंब, ठीक है, कुटुंब यानी परिवार आपका, ठीक है। कुंटो, थारो कुटुंब कईया छे, थारो कुंटो कैसो छे, है, उसका अर्थ क्या होता है? कुटुंब। आभय, आभे यानी प्रकाश, ये आभा से बना हुआ है, आभा यानी प्रकाश से होता है। आभा शब्द किसका है? आभा हिंदी का शुद्ध शब्द है जिसको प्रकाश से लिया जाता है। खेटक यानी ढाल। उसी तरह घाय, घाय यानी छोरा रे घाय घणो गहरो हो गयो छे, मतलब बहुत गहरा घाव हो गया है, प्रहार बहुत ज़्यादा लग हो गया है। कई बार क्या युद्ध हुआ करते थे तो प्रहार बहुत ज़्यादा गहरा हो जाता था, घाव बहुत गहरा हो जाता था, तो उसको क्या बोलते हैं? घायल होना। निवड़, निवड़ यानी कठोर। इस तरह पय, पय यानी दूध। पेय जो शब्द है वो या पानी से और बहुत कभी कभार दूध से भी लिया जाता है, यानी पीने की चीजों से, पेय पदार्थों से लिया गया ये। पेय यानी दूध, यानी पीने योग्य, तो दूध पेय होता है। जोरावर यानी बलशाली, जोरावर का मतलब क्या होता है? बलशाली होता है। इसी तरह रसा, रसा यानी धरती, जिससे सारे रस पैदा होते हैं। ये संस्कृत भाषा के राजस्थानी में संस्कृत का भी बड़ा पुट है। तो रसा का अर्थ होता है धरती, जिससे सारे रस पैदा होते हैं, वो रसा है। और वो क्या है? धरती है, जिससे सारी चीजें पैदा होती हैं, ऐसा माना जाता है। मौसर, मौसर यानी अवसर। थारी थारी जिंदगी में घना मौसर आया छे, बट थे काम का कोनी छोरा। मतलब आपके जिंदगी में बड़े अवसर आए, लेकिन हम काम के ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने अच्छे से REET की प्रिपरेशन की होती तो हमें इस बार नहीं देना हो रहा होता, लेकिन अब हमें दोबारा देना पड़ रहा है, है ना। मौसर यानी अवसर। रूढ़ी, रूढ़ी यानी अच्छी, रूढ़ी यानी अच्छी। इसी तरह औखद, औखद दवा को कहते हैं। बर्ताव, वर्ताव यानी व्यवहार, आपका व्यवहार कैसा है, आपका बर्ताव कैसा है, वो क्या कहलाता है? बर्ताव। मेलणो, मेलणो यानी रखना, है ना। थे मेलने, थारे मेलने वास्ते लायो छूं, मतलब मैं तुम्हारे रखने के लिए लाया हूं इसको। मनवार करना यानी सत्कार करना, यानी वेलकम करना। मनवार करना किसी का मतलब वेलकम करना किसी का। अंजन यानी इंजन, हमारे यहाँ पे <clears throat> इंजन जो शब्द है उसको भ्रंश कर दिया कर कर अंजन कर दिया गया। उसी तरह रैट, रैट यानी रहट। चरक्यो, चरखा, जो चरखा जो गांधी जी चलाते थे उसको क्या बोलते हैं यहाँ पे? चरक्यो है। हरियो, हरियो, हरियो यानी क्या होता है? हरा भरा, ठीक है, हरा भरा। ढोरन वास्ते हरियो लायो के छोरा, मतलब जान भेड़ बकरियों के लिए हरा भरा लेके आया खाने के लिए, तो इसके क्या बोलते हैं? हरियो यानी हरा भरा। छूता, छूता यानी छिलका। कारट, कारट यानी पोस्ट कार्ड। एक्चुअल में ये जो कार्ड है इसको भ्रंश करके कारट बना दिया और कारट से पोस्ट कार्ड को बोलते हैं यहाँ पे। इस तरह हकनाक, हकनाक यानी गोपनीय। कठे मतलब कहाँ, मेरे शब्दों में बहुत बार कठे आया था, है ना, तो थे कठे गयो थे सोरा है, तो इसका अर्थ क्या हो गया? कठे यानी कहाँ। ठौर, ठौर यानी स्थान। देखो ठिकाना यानी पता होता है और ठौर यानी स्थान होता है। मेलिया, मेल, मेलना अभी आपने पढ़ा था, मिलना यानी रखना और मेलिया यानी रखना, दोनों का एक ही अर्थ है, दोनों एक ही शब्द से बने हैं। मेलिया यानी रखना या मेलना, है ना, तो दोनों ही क्या है? रखना। ओछो, ओछो यानी कम। कईक, कईक मतलब कोई कोई।
कई का मतलब कोई कोई, वेल, वेल यानी बैल, बैल, वेल, बैल को क्या कह देते हैं? वे, बैल को क्या कहते हैं? वेल कहा जाता है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह घना, घना, थारे घनी तैयारी की छोरा, मतलब तुमने बहुत तैयारी की है। घना यानी बहुत, रूख, रूख यानी पेड़, पेड़ और रूख जड़ को भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है? रूख यानी जड़ को भी कहा जाता है और पेड़ को भी कहा जाता है, ठीक है। तो इस चीज का याद रखिएगा, रूख यानी पेड़। गोखड़िया, गोखड़, खड़खड़िया, तांगा, तांगा जो होता है उसको क्या बोलते हैं? खड़खड़िया। क्यों? खटखट की जो आवाज करता है, जो उसके आगे लगे रहते हैं, घोड़े लगे रहते हैं। और हमारे यहाँ पे तो खच्चर तो अब आने लगे हैं, बाकी पहले क्या होते थे? घोड़े लगे रहते थे। तो घोड़े कैसी आवाज करते थे? खड़ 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 की आवाज करते थे उनके पैरों से, तो इसलिए खड़खड़िया बोलते हैं इसको। तांगे को क्या बोलते हैं? खड़खड़िया। हाकणहार यानी हाँकने वाला, जो जैसे पालनहार पालने वाला, उसी तरह हाकणहार हाँकने वाला। और हाँका किसको जाता है? जब किसी तांगे के ऊपर बैठोगे तो उस पर जो जानवर बैठेगा उसको हाँका जाएगा। हाँकना मतलब उसको आगे चलाना। उसी तरह बैल को हाँकना, तो हाकणहार यानी हाँकने वाला। गेला, रे छोरा तू तो गेलो छे, गेलो मतलब मूर्ख, पागल है। रोही, रोही यानी निर्जन वन, रोही यानी क्या होता है? निर्जन वन। इस तरह हलकारिया, हलकारिया, हलकारिया यानी ललकारना, किसी को ललकारना, किसी को पुकारना, वो क्या बोलते हैं? हलकारियो। ले हलकारियो रे छोरा यगु, इसको हलकारना मतलब ललकारो। मिर्गा, मिर्गा यानी मृग या पशु। मृग का अर्थ क्या है आप जानते हैं? मृ, मृ यानी जो जंगल में गमन करता है। मृग यानी हिरण ही नहीं होता, मृग यानी क्या होता है? मृ यानी जंगल और ग यानी गमन, जंगल में गमन करने वाला, वो क्या कहता है? मृग यानी पशु, और मिर्गा यानी मृग या पशु को कहते हैं। तो मिर्गा क्या है? मृग या पशु को कहा जाता है। इस तरह युद्ध, हमारे जो युद्ध शब्द है जो हिंदी का, उसको अपभ्रंश करके युद्ध बना दिया। उसी तरह रसा, रसा को हमने देखा था, रसा क्या है? रसा है पृथ्वी, जो रस प्रदान करे दुनिया, मतलब जो भी कुछ पैदा किया जाता है वो पृथ्वी के द्वारा, यानी जितने भी रस हैं वो कौन पैदा कर रहा है? पृथ्वी। तो इस वजह से इसको क्या बोलते हैं? धरती या पृथ्वी को रसा कहा जाता है या ईला भी कहा जाता है। बेमौसर यानी मौसर यानी क्या था? अवसर, और बेमौसर यानी बिना अवसर, बेमौसर यानी बिना अवसर। उसी तरह उपाव, उपाव यानी उपाय, उपाय करना, उपाव, थे उपाव करो और REET ने पास हो जाओ, यानी ऐसा कुछ उपाय करो जिसमें REET में पास हो जाओ। आमे, आमे यानी रोग, आमे यानी क्या होता है? रोग। घाले, घाले यानी देता है, घालना मतलब परोसना भी होता है, ठीक है। हरखत, हरखत यानी यहाँ जो हर्ष शब्द है उसको हरखत कर दिया, हर्ष को क्या कर दिया? हरखत। उस तरह प्रसन्नता, जो प्रसन्न होने की जो चीज होती है उनको बोलते हैं हरखत। इमरत, अमृत का अपभ्रंश क्या है? इमरत। देखिए बहुत सारे जो राजस्थानी शब्द हैं वो हिंदी से या संस्कृत से सबसे ज्यादा प्रभावित हैं। तो इसमें क्या है, अमृत जो शब्द है वो इमरत से है। मूकई यानी कम होना। तो बच्चों अभी ये हो जाएगा बहुत ज़्यादा, तो अभी सौ आपके बाकी हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।